हाँ जी भाई, एडमिट कार्ड डाउनलोड हो चुके हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सबने अभी तक अपने अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिए होंगे एंड अपना सेंटर देख लिया होगा कि सेंटर कहाँ पर पड़ा है। अच्छे से एक बार पहले से देखा ना कि आप पहुँच पाओगे, कितना दूर है, पहले से एक बार देखा ना। ऐसा नहीं है कि सिर्फ जिस दिन पेपर है उसी दिन पहले जाके देखना है, है ना। और देखो आप में से अभी तक 80% ऐसा बच्चा होगा कि जिसका बायोलॉजी का अभी तक सिलेबस कंप्लीट ही नहीं हुआ है, है ना। बायोलॉजी का सिलेबस कंप्लीट ही नहीं हुआ है, लेकिन हाँ बस जेनेटिक्स तो मैडम हमने छोड़ दी, हमने ह्यूमन तो ह्यूमन का रिप्रोडक्शन पढ़ लिया है, बायोटेक कर लिया, लेकिन हमने जेनेटिक्स छोड़ दी, हमने इकोलॉजी छोड़ दी, है ना। लेकिन अभी तक मुझे पता है कि बहुत बच्चों को बेटा सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है, इसलिए बेटा मैं आप सभी के लिए याद रहे बायोलॉजी की मैराथन ला रही हूँ, class 12 की पूरी बायोलॉजी बेटा कंप्लीट बायोलॉजी पढ़ने वाले हैं एट्थ ऑफ फरवरी को। का बेटा 8 फरवरी को थर्सडे पड़ेगा, तो मेरे साथ दिन में 12 बजे से जुड़ जाना और अपना कंप्लीट रिवीजन कर लेना मेरे साथ। जिसका भी जो भी रह रहा है वो कंप्लीट मेरे साथ कर सकता है। पूरा का पूरा उसके अंदर एनसीईआरटी कवर होगा, है ना। पूरा का पूरा बेटा मैं आपको एक एक लाइन आपको एनसीईआरटी का कवर करवाऊंगी, नॉट ओनली एनसीईआरटी, सिर्फ और सिर्फ बेटा थ्योरी नहीं मैं कवर कराऊंगी। उसके बाद मैं आपको पूरा का पूरा उसके जितने भी बैक एक्सरसाइज होती है बेटा, बैक एक्सरसाइज भी हम लोग साथ के साथ ही कवर करेंगे। एक चैप्टर एक्सरसाइज, एक चैप्टर एक्सरसाइज बेटा आपका ऐसा करवा दूंगी ना कि आप लोग एट्थ ऑफ फरवरी तक आपका बायोलॉजी तो एकदम डन डना डन डन होने वाला है। और याद रहे कि आपका बायोलॉजी का पेपर यार नाइनटीन्थ मार्च को है, यानी कि कम से कम आप देख लेना कि एक महीने बाद चालू हो रहा है, एक महीने का गैप है, गैप नहीं है लेकिन आप एक महीना बायोलॉजी बिल्कुल नहीं पढ़ोगे, एक महीना आप बायोलॉजी बिल्कुल नहीं पढ़ोगे। नाइनटीन्थ ऑफ मार्च को आपका पेपर है तो बहुत ज़्यादा गैप है, ऐसा ना हो कि आप सब लोग भूल जाओ, क्योंकि इस दौरान आप लोग फिजिक्स भी अपने दिमाग के अंदर डालोगे, केमिस्ट्री भी अपने दिमाग के अंदर डालनी है, इंग्लिश भी डालनी है, बहुत कुछ डालना है। इसमें ऐसा ना हो कि बायोलॉजी भूल जाओ। तो यार मैं आप सभी के लिए बायोलॉजी के मैराथन ला रही हूँ, क्योंकि आप सबकी डिमांड थी मैम एक बार मैराथन करा दो। उसमें सिर्फ हम थ्योरी ही नहीं कंप्लीट करेंगे बेटा, बैक एक्सरसाइज जो कि एक डायमंड क्वेश्चंस होते हैं वो भी कंप्लीट करेंगे। अब बता दो यार, अभी भी अगर तुम लोग नहीं मान रहे हो ना, जिसने अभी तक भी कुछ नहीं पढ़ा है, इसका 60% सिलेबस कंप्लीट हुआ है, तो प्लीज़ अपना आके कंप्लीट कर लो यार। This is the last opportunity और लास्ट मौका है यार। अभी भी तुम लोगों की अगर आंखें नहीं खुल पा रही ना तो कभी नहीं खुल पाएंगी। फिर बस सोचते ही रहना कि हम तब ले आते नंबर, हम तब पढ़ लेते, तब ऐसा कर लेते, वैसा कर लेते। मैं अपना बेटा 100% दे रही हूँ आप लोगों के लिए। आप सबको पता है, जो भी मेरे साथ बच्चे संकल्प में जुड़े हुए हैं, जो मेरे साथ यूट्यूब पे भी जुड़े हुए हैं, मैं आपको रोजाना 2 मार्क्स के क्वेश्चन करा रही हूँ, 3 मार्क्स के क्वेश्चन करा रही हूँ, ऑलमोस्ट मैं आपको सारा का सारा करवा रही हूँ। सैम्पल पेपर भी बेटा हम लोग करेंगे, आपका 14 डेज का गैप होगा, तब हम लोग सैम्पल पेपर भी करेंगे।
तो प्लीज़ यार एक महीने का गैप है, बायोलॉजी नहीं भूलनी है, मेरे साथ जुड़ जाना उस दिन, आपके लिए ही होने वाला एडमिट कार्ड आ चुके हैं। अगर अब सीरियस नहीं होगे ना तो तुम लोग कब सीरियस होगे? अगर तुम अब सीरियस नहीं होगे तो कब सीरियस होगे यार? कोई फायदा नहीं है जब चिड़िया खेत चुग जाएगी, कोई फायदा नहीं है जब बोर्ड के पेपर हो जाएंगे तब सोचोगे तब मैं कर लूँ तब कर लूँ। बस यार अभी अपनी नींद और जो तुम्हारा अंदर आलसपन है ना उसको प्लीज छोड़ दो और सीरियस हो जाओ, ठीक है। और मेरे साथ जुड़ जाना और अपना पूरा बायोलॉजी तो एटलीस्ट कवर कर लेना, क्योंकि आप मान के चलो कि फिजिक्स है, मैथ्स है, ये कैसे सब्जेक्ट है, आप इनको कितना भी मर्जी पढ़ लो लेकिन कोई श्योरिटी नहीं है कि आपके नंबर मिल ही जाएंगे, क्वेश्चन कैसे भी घुमा सकता है। लेकिन बायोलॉजी के अंदर बेटा थोड़ा सा थ्योरी वाला आ जाता है, न्यूमेरिकल्स के अंदर कम है, तो आप इसमें जितना भी टाइम दोगे ना ये आपको गारंटी देके जाएगी कि हाँ अपने नंबर तो आप लोग पक्के करते जा रहे हो। तो बायोलॉजी के अंदर क्यों आपको एक भी नंबर खोना है भाई? सत्तर आउट ऑफ सत्तर लाख बहुत बच्चे लाते हैं, एटलीस्ट सिक्सटी से तो अब सभी का आना चाहिए, ठीक है। और आप सीरियस हो जाओ क्योंकि बहुत लास्ट मौका है यार, अभी भी सीरियस नहीं होगे ना तो लाइफ टाइम पछताना पड़ेगा। देख लो, सोच लो, समझ लो क्या करना है, आप, आप खुद ही डिसाइड करो।